हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल Reet Designs में। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी बहुत ही ब्यूटीफुल neck design जो बहुत ही ब्यूटीफुली रेडी होता है और आजकल गर्मियों की कुर्ती पे काफी ट्रेंडी भी है। तो चलिए सबसे पहले हम बुकरम पे नेक कट कर लेते हैं। इसके लिए हमें बुकरम थोड़ी ज्यादा चौड़ी लेनी होती है, तो मैंने इस तरीके से लगभग 10 इंच बुकरम को चौड़ा, चौड़ी बुकरम को ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। तो अब हम इस पे मार्किंग कर लेते हैं अपने नेक की। तो जो नेक मैं यहाँ पे ब्रॉड ले रही हूँ वो लगभग 9 इंच लूंगी, यानी कि 4.5 इंच पे ऐसे मैंने मार्क किया है। और अब हम 4.5 इंच को ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेते हैं। तो अब हमने नेक डीप कितना रखना है वो लेना है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे, यहाँ ये जो नेक है क्योंकि ब्रॉड है तो आप इसको सीधे में भी डीप ले सकते हो जितना भी आप रखना चाहते हो। तो मैंने यहाँ पे लगभग 6 इंच डीप रखना है नेक, 6 इंच डीप रखूंगी और ये लगभग हमारे पास जो आएगा रेडी नेक वो 5 इंच ही आएगा, इसलिए मैंने ये 6 इंच लिया है। तो अब हम इसको मार्क करते हैं। पहले राउंड नेक हमें मार्क करना है ये, तो आप इसको अच्छी शेप दे लीजिए राउंड नेक की। तो ये देखिए, ये हमारे पास राउंड नेक की अच्छी शेप आ गई है। अब हमने क्या करना है, इसको ऐसे नहीं हमने कट करना, हमें इस पे Cutwork ड्रॉ करना है, वो भी ऊपर वाली साइड में, नेक के ऐसे आएगा बीच में ये Cutwork. ये जो Cutwork है आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, इसका साइज बड़ा या छोटा। अगर आपने छोटा Cutwork बनाना है तो आप किसी छोटी बोतल का ढक्कन या कॉइन का भी यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बड़ा Cutwork ड्रॉ करना है, इसलिए मैं यहाँ पे बड़ी बोतल का ढक्कन यूज कर रही हूँ। ये देखिए, तो ऐसे हम Cutwork जो है वो सेंटर से शुरू करेंगे इस तरीके से। तो मैं यहाँ पे Cutwork का फोर्थ पार्ट ले रही हूँ नेक के अंदर, आप देख सकते हैं। और ऐसे हमने इसको ड्रॉ कर लेना है ऐसे। ये आधा इस साइड आ गया, आधा हमारा उस साइड आ जाएगा। और अब फिर से Cutwork ऐसे बिल्कुल साथ साथ आपने ड्रॉ करना है। ये देखिए, और फिर से मैं एक और ड्रॉ कर रही हूँ। ड्रॉ करते वक्त आपने ये ध्यान में रखना है कि Cutwork बिल्कुल बराबर आना चाहिए आपका। तो ये देखिए, मेरे से भी ये गलती हो गई है, थोड़ा बड़ा ड्रॉ हो गया, लेकिन इसको मैं थोड़ा छोटा कर लेती हूँ।
ये देखिए बिल्कुल बराबर आया है अब। और फिर से इसको ऐसे ही ड्रॉ करेंगे हम। तो ये देखिए ये अंदर वाला बिल्कुल सही है हमारा। आपने भी अगर आपसे कोई भी कटवर्क गलत लगता है तो आप उसको दोबारा से तो आप उसको दोबारा से ड्रॉ कर सकते हो। कोई भी आपने गलत कटवर्क ड्रॉ नहीं करना है, इसी तरीके से आप दोबारा ड्रॉ करके उसको कट कर लीजिए। अब हम बाहर वाली बुकरम ले लेते हैं। तो अब हम इसको कट करेंगे और एक साथ ही इसको कट करेंगे और ये दोनों तरफ हमारा बराबर आ जाएगा। अभी हम पहले इसको बाहर से कट कर लेते हैं। तो चलिए इसको अंदर से भी हम कट कर लेते हैं। तो आप अपनी मार्किंग के साथ साथ ही इसको कट कीजिए। तो ऐसे देखिए ये नेक रेडी होने के बाद इस तरीके से आ जाएगा और कटवर्क हमारा ऊपर की तरफ आएगा। तो अब हम इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्टिंग के साथ चिपका लेते हैं। तो ये जो फैब्रिक है ये मेरा कुर्ती वाला सेम फैब्रिक है और मैंने नेक के बराबर बराबर कट भी कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको पेस्टिंग के साथ चिपका देंगे। अगर आपके पास पेस्टिंग वाली बुकरम है तो आप वो भी यूज कर सकते हो। इस पेस्टिंग को फ्यूज पेपर भी कहते हैं और ये प्रेस के साथ अच्छे से चिपक जाता है फैब्रिक के साथ। ऐसे ये नेक हमारा फैब्रिक के साथ चिपक जाएगा।
तो ऐसे हमारा ये नेक फिक्स हो गया है पेस्टिंग के साथ। तो अब मैंने यहाँ से आधे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए कट भी कर दिया एक्स्ट्रा फैब्रिक को। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे एक सिलाई लगा देंगे। ये आप रफ स्टिच भी लगा सकते हो। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम इसको अपनी कुर्ती पे रख के स्टिच करेंगे। तो ये मेरी ग्लेस कॉटन की कुर्ती है और कुर्ती पे हम नेक को इस तरीके से रखेंगे। कुर्ती की सीधी साइड के ऊपर हमें नेक को रखना है। ये इसकी सीधी साइड है और ये उल्टी साइड है। तो पहले हम इन दोनों के बीच में सेंटर में रफ स्टिच करेंगे यहाँ पे, उसके बाद बिल्कुल कटवर्क के किनारे किनारे सिलाई लगा देंगे। तो आपको बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे सिलाई लगानी है और कटवर्क के बिल्कुल सेंटर तक सिलाई लगाएं इस तरीके से। तो ऐसे देखिए कटवर्क के किनारे किनारे हमने सिलाई लगा लिया है। अब हम बीच वाले फैब्रिक को कट कर देंगे। तो यहाँ पे एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए मैं बीच वाले फैब्रिक को कट कर रही हूँ। इस तरीके से आप भी कट कीजिए कटवर्क के साथ साथ।
तो ऐसे हमने बीच वाले फैब्रिक को कट कर दिया। अब हमने यहाँ पे छोटे छोटे कट्स लगाने हैं। ऊपर से ऐसे आप दो कट देते हुए बीच वाले कट तक जाइए और ये जो बीच वाला कट है आपका नीचे तक जाना चाहिए। ध्यान में रखें आपकी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। ऐसे आप ऊपर राउंड में भी कट दें और बीच वाला भी कट दें। तो ऐसे कट्स भी हमारे लग चुके हैं। अब हम नेक को पलट लेते हैं। तो आप ऐसे कटवर्क को बाहर की तरफ निकालते हुए इसको फिनिशिंग के साथ पलटें और धीरे धीरे एक एक करके आप सारे कटवर्क को इस तरीके से बाहर निकाल लें। ये आजकल बहुत ही ट्रेंडी नेक है और बहुत ही ब्यूटीफुल भी लगता है कॉटन की कुर्ती पे। ज़रूरी नहीं है आपको इसको कुर्ती पे ही बनाना है, आप इसको ड्रेस पे भी बना सकते हो। बहुत ही ट्रेंडी है आजकल ये, और ब्लाउज़ पे भी बना सकते हो आप इसको। तो ऐसे ही हमने सारे नेक को पलट लेना है। तो ये देखिए पलटने के बाद हमारा ये नेक कैसे आ जाएगा। मैंने इसको प्रेस के साथ अच्छे से बिठा भी लिया है और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है इसमें। तो आपको इसके ऊपर कोई भी किनारी की या पैर की सिलाई लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। प्रेस के साथ आप इसको अच्छे से बिठाएं और पीछे से तुरपाई करा दें। तो ऐसे हमारा ये कितना ब्यूटीफुल नेक रेडी हो जाएगा। तो अभी मैं आपको इसकी पूरी कुर्ती रेडी करके भी दिखाती हूँ। तो रेडी होने के बाद ये होगी इसकी फाइनल लुक। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.